पारवती जी भी बेट कर तब करी उनके नयन्द से जो असुर निकला उससे बेलपत्री का भरक्ष हो काय का भरक्ष हो रुद्राक्ष का भरक्ष घर में नहीं लगाना चाहिए काय का ब्रक्च? रुद्रक्चा बेल पत्री का ब्रक्च घर में लगाओ तो घर के पीछे के हिस्से में लगाना चाहे और एसी जगा नहीं लगाना कि जहां पर बेल पत्र में गंदा पानी जाए या कोई गंधी वस्तूस के नीचे पड़ी तेतीस करोड देवी देवता बेल पत्री के पेड़ के नीचे सोंबार के दिन कोई रविवार के दिन कोई मंगलवार कोई गुदवार कोई गुरुवार कोई शुक्करवार कोई सनीवार के दिन बेल पत्री के नीचे आकर 33 करोड़े भी दे होता हो तब करते हैं साधना करते हैं पूजन करते हैं बेल पत्री के पेड़ का बड़ा प्रमाने थे सोंबार के दिन अश्टमी पढ़ने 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 कौन से दिन सोंबार के दिन अश्टमी तिथी पड़े कोई से भी सुंबार को यदि अश्टमी पड़े उस दिन अगर किसी की यहां पर संतान नहीं है बच्चे नहीं है आटाट ददस साल हो गए 15 साल हो गए और बच्चे नहीं है सुंबार की अश्टमी के दिन बेलबत्री के पेड़ के नीचे एक ब्र इसना मनी को गोधी में बच्चे को बिठा कर खीर का भोजन करा दो उसी की जूपी खीर जिसके बच्चे महीं है उस पती और पत्नी को खिला दो बेलपतरी के पेड़ के नीचे शाम के समय मातर तर तेन से चार महिने में नारी का घर्व ठे लियाता बेल पत्री के पेड़ का इतना प्रमाद एक बेल पत्री ऐसी होती है जो कि शंकर पर अगर चड़ी हुई है तो बापी सुतार कर दो कर फिर शिव को चड़ा से